देश भर में नवरात्री के नौ दिनों में देवी मा के नौ स्वरूपों की पूजा की जाती है माननेता है कि नवरात्री में मादुरूगा की नौ रूपों की पूजा करने से खास क्रिपा बरस्ती है इस वर्ष चैत्र नवरात दो अप्रेल से शुरू होकर ग्यारा अप्रेल तक चलेगी चैत्र महीना की शुरूआत होने पर भंग समुदाय की एक अनोखी परंपरा है जिसमें भंग समुदाय के लोग पाठ पूजा करते हैं पाठ पूजा उपवास रहे कर गौ में हर घर में जाकर पाठ शिवलिंग और त्रिशूल की पूजा करते हैं जिसमें समुद के कुछ सदस्यों द्वारा भगवान शिव वा पार्वती के वेश भूशा में निर्तिक कर मन्नत के ले भिक्षा मानते हैं इस पाठ पूजा में ओडिसा राज्यकिर राइगर पाउर वेल नंबर दो और पशिम बोरगाउ के भंक समुदाय के लगभक सौ लोगों का समुद, फरस गाउ ब्लोक के ग्राम पशिम बोरगाउ, मध्य बोरगाउ, जुनागी कलार, सिंगापूरी कैम्प गाउ के घर घर जाकर शिव की अराधना करते हुए लकडी के बने पाठ, शिवलिंग और त्रिशुल को लेकर घर घर घुमते हैं, जहां घर की लोग इनकी पूजा करते हैं और मननत मांगते हैं, समुद के सभी द्वारा उपवास रहे कर दिन भर गाउ में घुमते हैं, जिसके घर मननत र हमारा में चोईजुल में जो पूजा होता है, इसके भोले संकर के पूजा कहता है, तो हमारा पूजा है एक मायना का, लेकिन हम लोग 15 दिन घुमता हूं, तो गाउ का जो मायना का आखरी जो दो दिन बचता है, एक दिन होता है हमारा चीन ज़ाड में जो पूजा बोलते है और अख्री जो मैना का है उसको बोलता है चड़क पोजा जो पीछे में गरी लड़का के उपर में तैंकते है और उसके बाध अख्री में यह जो हमारा सिविलिंग है इसका उपर हम फूल चड़ा के अरधना करते हैं वही फूल हमारा पाचा आते हैं यह हमारा नियम और हम लोग उडिशा से आके शेतिजगड में जोगानी पच्चिम बुर्गा मध्धम बुर्गा और सिंगापुर बुर्गा इस चारो गाव हमें जी बताइए यह तो है लेकिन हमारा परफूरुस में करके आते हैं हम उची को देखके हम लोग भी करता हूं इसमें फैदा है इसलिए करता हूं जी बताए परिबार में सुक संत रहता है बच्चे लोग का हम लोग देखते हैं और भगवान को बोलते हैं जो हमारा परिबा कि उसमें बहुत बिमा सेले जाते हैं तो यह हमारा पूजा का नियम हुआ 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 है